छिंदवाड़ा की करेंगे। दशकों से छिंदवाड़ा में कमलनाथ और कांग्रेस का दबदबा है, लेकिन इस बार सवाल है छिंदवाड़ा में इस बार किसका होगा राज।
मुझे पूरा भरोसा है कि छिंदवाड़ा की जनता अपना प्यार और आशीर्वाद मुझे फिर से देगी।
छिंदवाड़ा की जनता पर पूरा विश्वास है कि वे सच्चाई का साथ देंगे।
आज की स्थिति में कांग्रेस, कमलनाथ और नकुलनाथ सभी के सभी अनाथ।
तो छिंदवाड़ा से कांग्रेस के उम्मीदवार नकुलनाथ ने आज नॉमिनेशन फाइल कर लिया है। उन्नीस अप्रैल को पहले फेज में यहां वोट डाले जाएंगे। छिंदवाड़ा में अब की बार बीजेपी के विवेक बंटी साहू और नकुलनाथ के बीच मुकाबला है। नामांकन भरने के बाद नकुलनाथ ने कहा कि चुनाव में छिंदवाड़ा की जनता कांग्रेस का साथ देगी। तो वहीं पूर्व सीएम कमलनाथ ने कहा कि छिंदवाड़ा की जनता के साथ राजनीतिक नहीं पारिवारिक संबंध है और चुनाव में जनता उनके साथ ही खड़ी रहेगी। वो भावुक भी होगा इस मौके पर। अब सवाल यह आता है कि जिस जनता की बात कमलनाथ कर रहे हैं वो जनता कांग्रेस के साथ है, ठीक है, लेकिन जो नेता कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में चले गए हैं क्या इस बार कमलनाथ के लिए चुनौती नहीं बनेंगे? क्योंकि ये वही नेता है जो जनता से सीधा जुड़ाव रखते हैं। अब ये नेता बीजेपी के लिए काम करेंगे। उधर बुधवार को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह भी छिंदवाड़ा के दौरे पर रहेंगे। शाह की मौजूदगी में बीजेपी उम्मीदवार विवेक बंटी साहू नामांकन भरेंगे। उधर नकुलनाथ की नामांकन रैली में कमलनाथ भावुक हो गए। कहा कि मैंने अपनी जवानी छिंदवाड़ा के लिए समर्पित कर दी, मैंने हमेशा ही सिर्फ छिंदवाड़ा का हित सोचा।
आप जहां भी जाएं छाती ठोक कर कह सकते हैं हम छिंदवाड़ा से आए हैं। सही बात है। मैंने तो अपनी जवानी समर्पित कर दी, मैंने अपनी जवानी समर्पित कर दी, अपने परिवार की ओर नहीं देखा, अपने स्वास्थ्य की ओर नहीं देखा कि छिंदवाड़ा की पहचान बढ़े। ये ऐसा।
कमलनाथ के ये शब्द बता रहे हैं कि इस बार चुनाव उतना आसान नहीं जितना समझा जा रहा है। ऐसे में इस बार छिंदवाड़ा की जंग कमलनाथ और कांग्रेस के लिए आसान नहीं होने वाली है। उधर प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष जीतू पटवारी का दावा है कि तैंतालीस साल में बीजेपी छिंदवाड़ा जीत नहीं पाई, आगे भी बीजेपी नहीं जीत पाएगी। उधर बीजेपी ने जीतू पटवारी और कांग्रेस दोनों पर ही निशाना साधा।
जनता पार्टी पिछले तिरालीस साल से ये काम कर रही है, अब तक सफल नहीं हुई, आगे भी नहीं होगी। बीजेपी को क्यों वोट दें, नरेंद्र मोदी जी को क्यों वोट दें? दो हज़ार अठारह के election में उन्होंने कहा था दो करोड़ रोजगार देंगे, किसानों को डबल इनकम देंगे, काला धन लाएंगे, पंद्रह लाख देंगे, क्या पूरा हुआ?
भारतीय जनता पार्टी वहां से कम से कम दो लाख से अधिक मतों से चुनाव जीतने जा रही है। छिंदवाड़ा नहीं, madhya pradesh की पूरी उनतीस सीट भारतीय जनता पार्टी जीतने जा रही है। और ये इतिहास कांग्रेस बना रही है कि जब उसे जीरो सीट मिलेगी तब नेतृत्व जीतू पटवारी जी का होगा।
बीजेपी और कांग्रेस के अपने अपने दावे हैं, लेकिन फैसला जनता को करना है और जनता के मन में क्या है वो चुनाव के नतीजे बताएंगे। वक्त हो गया है महाडिबेट के सवालों को देख लेने का। इस बड़ी स्क्रीन स्क्रीन पर आपको सवाल देखने को मिलेंगे। पहला सवाल है, छिंदवाड़ा पर नजर, बीजेपी का कितना असर? ये पहला सवाल रहेगा आज की महाडिबेट का। आइए देखते हैं दूसरा सवाल, कमलनाथ के गढ़ में किसका होगा राज, क्योंकि बीजेपी यहां कह रही है कि छिंदवाड़ा भी इस बार हम जीतेंगे। आइए देखते हैं तीसरा सवाल क्या है, दो हज़ार चौबीस की लड़ाई वर्चस्व पर क्यों आई, ये भी बड़ा सवाल है। महाडिबेट आज इन्हीं सवालों के इर्द गिर्द रहेगी। खास गेस्ट पैनल हमारे साथ जुड़ चुका है। कौन कौन मेहमान हैं, आइए आपका परिचय उनसे करवा देते हैं। हमारे साथ जुड़े हैं कांग्रेस के प्रवक्ता हैं फिरोज सिद्दीकी, सरमन नगेले जी हैं वरिष्ठ पत्रकार, जगदीश द्विवेदी जी हैं राजनीतिक विश्लेषक और साथ ही बीजेपी के प्रवक्ता हैं गुलरेज शेख। आप सभी का ही बहुत बहुत स्वागत है। फिरोज सिद्दीकी जी, क्यों ऐसा कह रहे हैं जीतू पटवारी, या क्यों कांग्रेस को विश्वास है कि जो तिरालीस सालों में नहीं हो पाया वो इस बार भी नहीं हो पाएगा, ऐसा क्यों?
स्पष्ट बात है, बिल्कुल जीतू पटवारी जी ने जो कहा है वो स्पष्ट बात कही है कि तैंतालीस साल में भारतीय जनता पार्टी अपना कमल नहीं खिला पाई। और भारतीय जनता पार्टी को लोग क्यों वोट दें, छिंदवाड़ा में क्यों वोट दिया जाए, उनका क्या योगदान है छिंदवाड़ा में, जो विकास हुआ है, जो कमलनाथ जी ने किया है और जो अपने भाषण में भी कह रहे थे कि हम गर्व से कह सकते हैं कि हम छिंदवाड़ा से आए हैं, तो उन्होंने काम करके दिखाया है छिंदवाड़ा में। और भारतीय जनता पार्टी किसको लाई है उनके सामने कैंडिडेट विवेक बंटी साहू, जो पूर्व कांग्रेसी हैं, वो कांग्रेस से ही भारतीय जनता पार्टी में गए थे। और जो आपने वायदे किए थे कि किसानों की आमदनी हम दुगनी करेंगे, नहीं हुई। पंद्रह लाख देंगे, नहीं हुई। दो करोड़ रोजगार देंगे, वो भी नहीं हुआ। दो हज़ार बाईस में सबके सर पे छत देंगे, वो भी नहीं हुआ। किस लिए वोट दिया जाए? भारतीय जनता पार्टी अभी इतनी देर से बात कर रही है कि और वो किस लिए क्यों वोट मांग रही है, ये बात नहीं समझ में आई। जो भी ये मनगढ़ंत आंकड़े देते हैं कि हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया, ये धरातल पे इनकी ये कहीं कुछ दिखाई नहीं देता। और भारतीय जनता पार्टी छिंदवाड़ा ही नहीं, इनसे पूछ लीजिए कि ये बालाघाट जीत रहे हैं क्या, मंडला में ओमकार सिंह मरकाम जीत रहे हैं, फग्गन सिंह कुलस्ते तो पहले ही विधानसभा नहीं जीते, अब वो लोकसभा क्या जीतेंगे। इनसे पूछिए सतना की सीट ये जीत रहे हैं क्या, भिंड की सीट ये जीत रहे हैं क्या, होशंगाबाद जीतेंगे क्या, भोपाल की सीट हम इस बार जीतेंगे, अरुण श्रीवास्तव जीतेंगे। कहां भारतीय जनता पार्टी जो है, इनको दिन में तारे देखने की आदत हो गई है, ये दिन में तारे देखते रहे। और हम चाहते हैं कि ये अगर ये इसी जो है इसी उसमें अहंकार में रहे और ये ओवर कॉन्फिडेंस में रहे। अगर छिंदवाड़ा में इतनी ही भारतीय जनता पार्टी को उम्मीद है तो अमित शाह जी क्यों आ रहे हैं?
हाँ ठीक है।
अमित शाह तो कहीं किसी को फार्म जमा कराने आते नहीं है। सारी कोशिश कर ली विधानसभा चुनाव से भी पहले, सातों में से एक भी विधानसभा की सीट नहीं जीत पाए। अब लोकसभा में और कोशिश करके देख लीजिए।
कहां थे फिरोज सिद्दीकी अब तक आप? कांग्रेस को तो ऐसे प्रवक्ता हर मंच पर नजर दिखाने भेजने चाहिए कि जो बीजेपी के प्रवक्ता को बोल रहे हैं कि वो दिन में तारे देख रहे हैं। बताइए आपने, वो तो अट्ठाईस से उनतीस करने की बात आप कह, कह, कह रहे हैं, उनका दावा है, और आप तो माइनस कर रहे हैं अट्ठाईस में लगातार। दाद देनी होगी आपके आत्मविश्वास की यहाँ पर।
बता दिए ना हमने, तो कह तो दिया, रिजल्ट आएंगे देख लीजिएगा।
ठीक है जी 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 बिल्कुल सर, हर कोई देखेगा। गुलरेज शेख, सुना आपने, आप छिंदवाड़ा का सपना देख रहे हैं, वो तो कह रहे हैं कि जो जमीन है वो बचा लीजिए।
देखिए, दिन में तारे देखने की जो लोग बात करते हैं ना, वो जागते जागते खुली आंखों से सपने देख रहे हैं। देख लेने दीजिए, वो सपना भी टूटने वाला है। जैसे इन्होंने तीन दिसंबर को पोस्टर लगाए थे अपने कार्यालय के बाहर कि कल शपथ लेंगे कमलनाथ बतौर मुख्यमंत्री madhya pradesh, क्या हुआ? वो सपना भी टूटा। हमने कहा था टूटेगा, वो टूटा। अभी भी हम कह रहे हैं ये सपना भी टूटने वाला है। जहां तक madhya pradesh की बात है, हम उनतीस के उनतीस सीट शत प्रतिशत रिजल्ट के साथ जीत रहे हैं और छिंदवाड़ा बड़ी आसानी से जीत रहे हैं। आप देखिए, जिस नकुलनाथ के ऊपर ये बात कर रहे हैं, जिसका पिता मुख्यमंत्री था और उस समय कांग्रेस कुछ ही महीने पहले, दो ढाई महीने पहले चुनाव जीती थी, उस समय भी वो व्यक्ति केवल सैंतीस हज़ार वोट से छिंदवाड़ा की सीट जीता था। तो इस बार तो उनका हारना निश्चित हो गया। अभी जीतू पटवारी सारी बात कर रहे थे कि साहब इतने साल से छिंदवाड़ा में भारतीय जनता पार्टी नहीं जीती, तो साहब इसके पहले हम रऊ भी नहीं जीत पा रहे थे, दो बार से आप ही जीत रहे थे, आपको भी हमने हरा दिया। इसके पहले गांधी परिवार नहीं हारा करता था अमेठी से, उसको भी हमने हरा दिया।
नहीं तो सैंतीस हजार वोटों के अंतर से नकुलनाथ की जो जीत मिली और विवेक बंटी साहू पीछे रह गए गुलरेज शेख, तो आप ये कह रहे हैं कि विवेक बंटी साहू उस लीड को भी पाट लेंगे और lok sabha chunav भी जीत जाएंगे।
इसके पहले कभी नहीं होता था कांग्रेस का कि लीडर ऑफ अपोजिशन नहीं बन पा, दो बार वो भी नहीं हुआ। देखिए, बड़ी आसानी से जो मुझे नजर आ रहा है, जिस प्रकार से हम लगातार काम कर रहे हैं छिंदवाड़ा में, और आपने देखा होगा जिस दिन विधानसभा का नतीजा आया था,
अच्छा ठीक है, एक और सवाल इसमें फिर मैं आगे बढ़ूंगी, तो फिर क्यों आ रहे हैं अमित शाह, उनका सवाल था फिरोज सिद्दीकी का।
देखिए अमित शाह जी हमारे बहुत बड़े संगठक हैं और बतौर संगठक वे पूरे संगठन की रचना में बहुत अहम कड़ी नहीं, पूरे madhya pradesh में घूमते हैं, कितनी बार आते हैं।
नहीं सर, छिंदवाड़ा ही तो आए हैं ना, उससे पहले तो कहीं नहीं आए। नहीं वैसे घूमते, लेकिन नॉमिनेशन फाइल जिसका हो रहा है उसके लिए आ रहे हैं ना खास तौर पर, ये पूछ रही हूं।
देखिए, एक ही सीट बची है, उसको भी जीतना है, तो फिर हम ऐसे ही व्यक्ति को लाएंगे कि जो नहीं, वो तो हम जीत ही गए हैं, जीत ही गए हैं, ढाई तीन लाख से आराम से जीतेंगे।
उसी पर नजर है बीजेपी की, छिंदवाड़ा पर ही नजर है विधानसभा चुनाव के नेक्स्ट ही shivraj singh chouhan ने बोल दिया। ठीक है सर, ठीक है ठीक है। सरमन नगेले जी, सर क्या लग रहा है आपको, सुंदरलाल पटवा बन पाएंगे विवेक बंटी साहू?
देखिए अपर्णा जी, जहां तक मेरी जो राजनीतिक समझ है और जो पिछले चालीस पैंतालीस साल में छिंदवाड़ा में हुआ है, उससे तो ऐसा कहीं प्रतीत नहीं होता कि बंटी साहू सुंदरलाल पटवा बन सकेंगे।
हम्म
हाँ, सुंदरलाल पटवा बन सकते थे, माननीय प्रहलाद पटेल, माननीय कैलाश विजयवर्गीय, माननीय डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा, माननीय shivraj singh chouhan, mohan yadav, ये जरूर बन सकते थे। लेकिन चूंकि बंटी साहू स्थानीय हैं और वो पुराना बैकग्राउंड उनका कांग्रेस का है और अभी विधानसभा का चुनाव हारे हैं, तो मॉरल तो बंटी साहू का और उनसे जुड़े हुए उनकी कार्यकर्ताओं का डाउन तो है, लेकिन उनको बूस्टअप देने के लिए माननीय अमित शाह जी आ रहे हैं और बाकी भी लोग जो है ना कांग्रेस छोड़कर इनके साथ में आ गए, जैसे कि कमलनाथ या नकुलनाथ जी के बहुत ही करीबी व्यक्ति वो ज, मैं, मिस्टर जाफर, सैयद जाफर ने जो है ना वो बीजेपी ज्वाइन कर लिया, तो वो कहीं ना कहीं नकुलनाथ जी को थोड़ा बहुत तो नुकसान करेगा एक कार्यकर्ताओं की।
अजय सक्सेना
जी जी हाँ, मैं वो आगे नाम बता रहा था। तो देखिए, ये निश्चित रूप से छिंदवाड़ा में इस समय कमलनाथ जी और नकुलनाथ जी के लिए बहुत बड़ा एक चुनौती है, क्योंकि जिस तरह से माननीय कमलनाथ जी ने आज वहां पर रोड शो किया, एक तरह से कि जीतू पटवारी भी गए, उमन सिंगार गए, कमलनाथ जी तो थे ही, और कमलनाथ जी ने जो भावनात्मक जो एक भाषण दिया वो।
जी, हाँ सर उस पर मैं आऊंगी, ठीक है। जो इमोशनल स्पीच की दी है कमलनाथ ने, उसका क्यों आ, मतलब वो क्यों जरूरी हो जाती है, उस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन यहाँ पर जगदीश जी मैं आपका रुख करना चाहूंगी। अब एक बात तो ये कि कमलनाथ और नकुलनाथ बीजेपी में शामिल हो सकते हैं, चर्चाएं चली, बाद में भले ही आ, दोनों पिता पुत्र ने कहा कि मीडिया ने इस खबर को उड़ाया था, मीडिया ने ही खारिज किया, हमारा तो कोई सरोकार नहीं है।
जी
लेकिन ग्राउंड पर जो नैरेटिव सेट किया गया, पहला वो, और दूसरा बड़ी संख्या में कांग्रेस के कार्यकर्ता कमलनाथ के बेहद करीबी बीजेपी ज्वाइन कर लेते हैं, वो नैरेटिव। तो क्या आपको लगता है कि कमलनाथ की इमोशनल स्पीच, वहां छिंदवाड़ा से पारिवारिक संबंध, या फिर जो नैरेटिव सेट किया गया वो क्या असर दिखाएगा छिंदवाड़ा में?
देखिए, सबसे पहले तो अपर्णा जी मैं एक बात आपको बताऊं कि चुनाव हमेशा सेना से लड़े जाते हैं और कमलनाथ के लिए छिंदवाड़ा निश्चित रूप से एक अभेदगढ़ था, लेकिन जैसे ही युद्ध मैदान में आप आके आ, जब आप युद्ध मैदान में उतरते हैं और अगर आपकी सेना की सिपाही इधर उधर जाते हैं तो आप मान के चलिए कि आपके लिए युद्ध में विजय थोड़ी सी कठिन हो जाती है।
हम्म
कमलनाथ अपने जीवन के, मेरा मानना यह है, मैं बहुत लंबे समय से चूंकि मैंने जितना देखा है, कमलनाथ अपने जीवन में सबसे कठिन राजनीतिक दौर से गुजर रहे हैं।
जी जी।
गांधी परिवार के वो सदस्य नहीं थे, लेकिन एक सदस्य माने जाते थे और उन्नीस सौ अस्सी में इंदिरा गांधी ने ही उन्हें छिंदवाड़ा में लॉन्च किया था। मैं लॉन्च इसलिए कह रहा हूं कि छिंदवाड़ा के वो रहने वाले नहीं हैं।
हम्म
फिर छिंदवाड़ा को उन्होंने अंगीकार किया, छिंदवाड़ा ने उन्हें अंगीकार किया और लगातार वो सांसद वहां से रहे। एक अपवाद छोड़ दें, जब सुंदरलाल पटवा से वो हारे थे।
लेकिन और भाजपा लगातार प्रयास करती रही, लेकिन उसके प्रयासों को सफलता तब मिली जब पिछली बार कमलनाथ का जो जीत का आंकड़ा था वो लाख से घट के हजारों में आ गया। अब बीजेपी को लगता है कि शायद वो इस सीट को जीत सकती है और बीजेपी ने राजनीति की दिशा बदली है। बीजेपी हमेशा आक्रामक राजनीति करती है, सुरक्षात्मक नहीं खेलती। बीजेपी बैकफुट पे आने की बजाय आपने देखा हो मोदी और शाह जब से बीजेपी के लीडर बने हैं तब से उन्होंने फ्रंट फुट पे राजनीति की है और वो इस बात की चिंता बिल्कुल नहीं करते कि लोग क्या कहेंगे।
हम्म
इसका इसीलिए आप देख रहे हैं कि अमित शाह वहां आने वाले हैं और छिंदवाड़ा का चुनाव बीजेपी बहुत आक्रामक होकर लड़ने वाली है। और मुझे यह भी कहने में कोई संकोच नहीं कि कांग्रेस पिछले lok sabha chunav के भी खराब दौर से इस समय गुजर रही है। लगातार उसके नेता छोड़ रहे हैं पार्टी, और पार्टी छोड़ने से पार्टी का कार्यकर्ता मायूस हो रहा है।
हम्म
आप कई बातें झुटला सकते हैं लेकिन अंतर्मन में सत्य से इंकार नहीं कर सकते। कड़वा सच कांग्रेस के लिए यही है कि उसे और ज्यादा खुद को मेहनत करनी है।
जी, और शतुरमुर्ग बनकर लड़ाई नहीं जीती जाती है, शतुरमुर्ग बनकर लड़ाई नहीं जीती जाती है फिरोज साहब। आ, भले ही जो रणनीति है कागज पर प्लान ऑफ एक्शन है
कांग्रेस को लगातार अपने वर्करों को चार्ज करना पड़ेगा।
जी, आ, जो रणनीति बनाई जाती है युद्ध को लेकर, तो भले ही वो कैप्टन और बड़े सेनापति बनाते हो, लेकिन जमीन पर तो कार्यकर्ता ही लड़ेंगे ना, वो हताश है फिरोज साहब।
जमीन पर कार्यकर्ता लड़। अपर्णा जी, मैं एक बात और इसमें कहना चाहूंगा कि आप
देखिए, नेता भले पार्टी छोड़ रहे हो,
ठीक है, एक सेकंड फिरोज साहब, एक मिनट
अपने आसपास के माहौल से आपको
ये सही है, और वो
जगदीश जी,
बाहर निकलना
ही छोड़।
फिरोज साहब मैं आपके पास आ रही हूँ, जगदीश जी अपनी बात कंप्लीट कर ले संक्षेप में सर।
पड़ेगा। कांग्रेस को सवा सौ साल पुरानी ये पार्टी है,
जी
हाँ सवा सौ साल पुरानी ये पार्टी है, मैं दो मिनट ले रहा हूं।
जी
सवा सौ साल पार्टी, पार्टी पुरानी पार्टी है और इसके कार्यकर्ताओं की और इसको वोट देने वाले लोगों की संख्या भी करोड़ों में है।
हम्म
तो इस पार्टी के वजूद को आप एकदम से नहीं नकार सकते। सवाल केवल इस बात का है कि पार्टी के जो रणनीतिकार हैं उन्हें उस जो जिस घेरे के अंदर वो कैद रहते हैं उस घेरे से बाहर निकलना पड़ेगा। विधानसभा में माहौल कांग्रेस के खिलाफ हो ऐसा नहीं था। विधानसभा चुनाव पर आप एक मिनट आपकी बात कर रहा हूं, विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के माहौल पक्ष में था। पहली सूची जो कांग्रेस की जारी हुई प्रत्याशियों की, उसमें से जीत का आंकड़ा पैंसठ परसेंट रहा, लेकिन उसके बाद जो सूची जारी हुई रणनीतिकारों ने टिकट देने में कहीं ना कहीं चूक की।
हम्म
ये कांग्रेस की कार्यकर्ताओं की हार नहीं थी, रणनीतिकारों की हार थी।
ठीक है, ठीक है सर, ठीक है जी जी
और आज भी मेरा मानना है कि रणनीतिकारों को फिर से विचार करके अपने कार्यकर्ताओं को मैदान में गर्मजोशी के साथ लाना होगा।
जी हाँ फिरोज सिद्दीकी।
देखिए, ऐसा है कि अभी इन्होंने कहा ना कि सवा सौ साल पुरानी पार्टी है, सवा सौ साल पुरानी पार्टी है, हर गांव में कांग्रेस का कार्यकर्ता है। और कांग्रेस ने राहुल गांधी जी के नेतृत्व में जिस तरीके से लड़ाई लड़ी, और आप देखिए हमने घोषणा पत्र भी पहले लाए भारतीय जनता पार्टी से, आप हम अपनी गारंटियों पे बात कर रहे हैं, लोगों की आवाज़ों पे बात कर रहे हैं, और जितने भी टिकट हमने दिए, सरमन नगेले जी बैठे हैं, ये बताएं कि हमने ऐसा कोई भी टिकट ऐसा है जो एस्टेब्लिश लीडर को ना दिया हो। चाहे बालाघाट में जो हमने दिया वो जिला पंचायत अध्यक्ष हैं उनको दिया, ओमकार सिंह मरकाम जो है चार बार के विधायक है मंडला में, उनको दिया। हमने हर टिकट जो था संगठन को भी दिए हैं और एस्टेब्लिश लीडरों को भी दिए हैं और बाकायदा सामाजिक समीकरणों के हिसाब से दिए। भारतीय जनता पार्टी को ऐसा लगता है कि वो अट्ठाईस जीत चुकी है, उनतीसवीं वो छिंदवाड़ा है जो उसको जीतना है। तो अभी समय है, इंतजार कर लेते हैं हम। गुजरात में तो लोग उनके टिकट वापस कर करके भाग रहे हैं, बहुत सारी जगहों पे पूरे देश में भाग रहे हैं। अभी madhya pradesh में आप उनका हाल देखिएगा, कुछ दिन आठ दिन रुक जाएं गुलरेज भाई, ज्यादा देर नहीं है, आठ दिन आप रुक जाइए, चुनाव प्रचार शुरू होने दीजिए, उसके बाद आप देखिएगा कि भारतीय जनता पार्टी की क्या स्थिति रहती है। और जो लोग छोड़ के जा रहे हैं पार्टी, वो सब हारे हुए नेता हैं जो कई कई बार चुनाव हार चुके। कांग्रेस ने था जो उनको साथ दे रही थी, अब वो छोड़ के जा रहे हैं। बहुत अच्छा कर रहे हैं वो, पार्टी में हमारी सफाई हो रही है। हमारा जो वजूद का कार्यकर्ता, जो हमारी पार्टी का पहचान है, वो आज भी कांग्रेस के साथ दृढ़ मन से, इच्छा शक्ति से खड़ा है और वही वोट डलवाएगा और वही कांग्रेस को विजयश्री दिलाएगा।
हम्म गुलरेज जी।
देखिए आता ना, जो फैक्ट ये है कि हम कितना भी मुजोरी कर ले टीवी पे बैठकर, लेकिन ग्राउंड पे कार्यकर्ता होना चाहिए। कांग्रेस के पास कार्यकर्ता नहीं है। क्यों कांग्रेस के पास कार्यकर्ता नहीं है? क्योंकि कोई नेतृत्व नहीं है। इतना कमजोर नेतृत्व हिंदुस्तान के किसी दल में नहीं है जिसके जितना कांग्रेस में है। और अभी आप ये देखिए ना कि जीतू पटवारी, उनकी ये हैसियत नहीं है आज के समय कि अपने खुद के शहर से, इंदौर से चुनाव लड़ सके। वो आगे किसको करते हैं? वो बम को आगे करते हैं। जिस बम को कोई जानता भी नहीं वो फुस्ती बम निकलेगा वहां पर। इसी प्रकार से इनके दूसरे बड़े नेताओं को देखिए, दो बड़े नाम इनके आए, किसका आया? एक तो एक, एक तो आया दिग्विजय सिंह जी का और एक रतलाम से इन्होंने भूरिया जी का दिया। इन दोनों ने भी इसलिए हाँ की ताकि इनके बेटों को दांव पे नहीं लगा दे आला कमान, इसलिए उनके करियर को बचाने के लिए इनके बड़े बड़े नेता जो है वो चुनाव लड़ना नहीं चाहते। तो कांग्रेस है कहां? केवल जुबानी खर्च में। ये बुरी तरह से हार रहे हैं अपर्णा। और आप मान के देखिए, एक बात और एक एक और आंकड़ा रखना चाहता हूं मैं कि आप
नहीं नहीं, तो कांग्रेस का है वो तो सर आपके बीजेपी में है ना, हर जिले से कार्यकर्ता भर भर के आप बीजेपी ज्वाइन करवा रहे हैं। नरोत्तम मिश्रा बिल्कुल कैप्टन बनकर एकदम ए प्लस हासिल कर रहे हैं ज्वाइनिंग करवाने में।
देखिए अपर्णा, एक एक बात आप देखिए कि कांग्रेस में भी अच्छे लोग हैं और जो अच्छे लोग हैं वो हमारे पास आ रहे हैं, कोई इनका नहीं है। और बहुत लंबी एक कतार है जिसको हम ले नहीं रहे हैं, जो आवेदक की श्रेणी में रखे, जो आवेदन कर रहे हैं कि हमको ले लो, लेकिन हम लेना नहीं चाहते क्योंकि वो उनका ना इतिहास इस प्रकार का है, ना उनका चरित्र इस प्रकार का है, ना उनका विचार इस प्रकार का है। तो अच्छे जो लोग हैं कांग्रेस में क्यों नहीं लेंगे उनको?
तो फिरोज सिद्दीकी, आपके यहाँ लीडरशिप का अभाव है, इसलिए नेता कार्यकर्ता वहां जा रहे हैं और इसलिए छिंदवाड़ा भी दूर नहीं है।
देखिए देखिए, भारतीय जनता पार्टी के पास आज कोई मुद्दा नहीं है कि किस मुद्दे पे वो चुनाव लड़ेंगे, क्यों उन जनता उनको वोट दे, वो बात ले दे के कांग्रेस के ऊपर आ जाते हैं।
अरे फिरोज भाई, दे, देश की इकोनॉमी जो है दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी बढ़ रही है, सबसे तेजी से आगे बढ़ती हुई इकोनॉमी है।
और रही बात रही बात कि कांग्रेस में जो लोग जा रहे हैं, तो जो भी जा रहा है, हमारा तो किसी विधायक ने पार्टी नहीं छोड़ी, हमारे किसी सांसद ने पार्टी नहीं छोड़ी।
आज वस्त्र वस्त्र उद्योग में भारत एक्सपोर्टर की भूमिका में आ चुका है।
भारतीय जनता पार्टी के तो सांसद भी तो पार्टी छोड़ रहे हैं और विधायक भी पार्टी छोड़ रहे हैं और कांग्रेस ज्वाइन कर रहे हैं।
विश्व गुरु के मंच से मोदी जी आज बात करते हैं, हम अपनी पोजीशन के हिसाब से अपने टर्म्स को डिक्टेट करते हैं वैश्विक कम्युनिटी को।
राहुल कासवां कौन है, वीरेंद्र चौधरी कौन है, वीरेंद्र सिंह चौधरी कौन है?
और क्या बात करते हैं, हम दुनिया में सबसे तेजी से बढ़ते हुए देश है, हम एजुकेशन के सेक्टर में आगे बढ़ते हुए देश है, हम मैन्युफैक्चरिंग में आगे बढ़ते हुए देश है।
आप गुजरात के बीजेपी के विधायक ने पार्टी छोड़ दी, वडोदरा की वडोदरा में टिकट जिसको दिया था वो तो पार्टी छोड़ के भाग गई कि उसने कहा नहीं हम मुझे नहीं लड़ना।
दुनिया का सबसे ज्यादा डायरेक्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट हमारे देश में आ रहा है।
तो भारतीय जनता पार्टी का जो नेतृत्व है वो अपने नेतृत्व को देख लें।
और क्या बात करते हैं, किस बात में हम करेंगे?
तीन राज्य हैं, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय और नागालैंड, जहां भारतीय जनता पार्टी ने चुनाव लड़ने से ही मना कर दिया।
नेतृत्व का सर्वाधिक लोकप्रिय नेतृत्व है, सबसे अच्छा नेतृत्व है, निर्णय लेने वाला नेतृत्व है और डिलीवरी देने वाला नेतृत्व है।
ये स्थिति भारतीय जनता पार्टी की है, तो भारतीय जनता पार्टी कैसे जीतेगी और क्यों जीतेगी, ये बात ही नहीं समझ में आ रही।
आपके जैसा नेतृत्व नहीं है जिसका कोई विजन नहीं हो, बिना बिना सर पैर के बिल्कुल। तो फिरोज भाई देखिए, आप कुछ
अरे तीन राज्यों में तो आप अरुणाचल प्रदेश, मेघालय और नागालैंड में तो आप आपके नेता भाग रहे हैं वहां से, कोई चुनाव लड़ने को तैयार नहीं है।
बिल्कुल नहीं भाग रहे, बिल्कुल नहीं भाग रहे। एन डी ए पूरी प्रबलता से पूरे नॉर्थ ईस्ट में लड़ रहा है और
बताओ किसको कितनी टिकट दी आपने नागालैंड में, किसको दी है?
ठीक है ठीक है ठीक है,
नॉर्थ ईस्ट का भी हंड्रेड परसेंट
अरुणाचल में किसको दी है?
एक साथ आप बोल रहे हो ना, सब कुछ ओवरलैप हो रहा है, कुछ भी
आपकी सिटिंग एम एल ए टिकट काट दिया है।
हंड्रेड परसेंट सीट सभी जीतने वाले हैं।
सुनाई नहीं दे रहा है, कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा है क्योंकि आप ओवरलैप कर रहे हैं एक दूसरे को।
एन डी ए मजबूती से लड़ रहा है वहां पर।
ठीक है ठीक है। सरमन सर, सातों सीट छिंदवाड़ा की आ, सभी सीटें, विधानसभा सीटें कांग्रेस जीतने में कामयाब रही, गढ़ कांग्रेस का बचाने में कामयाब रही, लेकिन लगातार हम पिछले कुछ दिनों से अगर कमलनाथ की स्पीच को देखते हैं तो हर बार उनका भावुक होना क्या दिखा रहा है? क्या कहीं कहीं ना कहीं वो भी वल्नरेबल है या इनसिक्योर है आप इस इस सीट को लेकर, इसीलिए वो इमोशनल कार्ड खेल रहे हैं?
देखिए नहीं, ये बिल्कुल सही कहा अपर्णा जी ने कि वो इमोशनल कार्ड खेल रहे हैं और खेलना उनकी मजबूरी इसलिए हो गई कि जिस तरह से विधानसभा चुनाव में पराजित हुई है कांग्रेस पार्टी और उनके लोग पार्टी छोड़कर जा रहे हैं, वो निराशा के भाव से गुजर रहे हैं, इसलिए उन्होंने ऐसा अपना कार्ड खेला है, इसका उनको लाभ मिले। और इसके अलावा देखिए, माननीय कमलनाथ जी जो बार बार कह रहे हैं कि यहाँ के लोग जीन्स नहीं पहनते थे, अब जीन्स पहन रहे हैं, यहाँ के लोगों को आटा नहीं मिलता था, पातालकोट की स्थिति, सारी चीजों को बता रहे हैं, उसका इस बात का संकेत है कि वो असुरक्षित क्षेत्र समझने लगे हैं वो। और इसके पांच कारण हैं। पहला कारण, दल के अंदर जो निराशा का भाव चल रहा एक। दूसरा कारण, माननीय नरेंद्र मोदी जी ने बाईस जनवरी के बाद से जो एक नैरेटिव सेट किया है राम मंदिर वाला, वो। तीसरा कारण, तीन सौ सत्तर का जो माननीय नरेंद्र मोदी जी ने कनेक्ट करने की कोशिश की है जम्मू कश्मीर से, वो। तीसरा कारण, जो माननीय नरेंद्र मोदी जी ने जो तीन सौ सत्तर का नारा दिया है, और आज चर्चा जो है ना तीन सौ सत्तर और चार सौ के बीच की हो रही है। आज चर्चा इस बात नहीं हो रही कि कांग्रेस जीतेगी या हम हारेगी, चर्चा मोदी जी के उनके उस पर हो रही।
हम्म हम्म हम्म
इसके साथ साथ मोदी जी की जो क्रेडिबिलिटी है देश में, उनकी जो साख है, उनकी जो योजनाएं हैं, ये दो पॉइंट और मैंने आपको बता दिए, तो पांच सात ऐसे बिंदु हैं, इन बिंदुओं से कांग्रेस पार्टी को लड़ना होगा, जीतना होगा।
ठीक है। ब्रांड मोदी, ब्रांड मोदी का तो अपना एक करिश्मा है ही बीजेपी के पास, है बेनिफिट तो है ही जगदीश जी, लेकिन क्या जो नैरेटिव सेट कर किया गया है बीजेपी की ओर से कि हम देखिए हम तो जीत हार की बात ही नहीं कर रहे हैं, हम तो तीन सौ सत्तर प्लस और चार सौ पार की बात कर रहे हैं, कहीं ना कहीं उस कॉन्फिडेंस जो कॉन्फिडेंस बीजेपी दिखाई दे रही है जनता के अंदर ये भाव पैदा करने में क्या कामयाब हो जाएगी कि देखिए बीजेपी ही है जो है?
दुनिया भर में है।
देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि सबसे पहली बात तो यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो सबसे बड़ा काम किया कि देश में विकास के साथ उन्होंने देश की राजनीति में भावनात्मक मुद्दे भी राजनीति में शामिल कर दिए और इस भावनात्मक मुद्दे का बीजेपी को बहुत बड़ा सियासी फायदा मिला।
हम्म
क्योंकि कहीं ना कहीं अब इस बात का विश्लेषण कांग्रेस, जब मैं ये बातें करता हूं तो कई बार विरोध, कांग्रेस को इस बात का विश्लेषण भी करना चाहिए कि भावनात्मक मुद्दे में राजनीति में कई बार आए, लेकिन ये असरदार क्यों बने, इसका विश्लेषण होना चाहिए। राम मंदिर राम मंदिर को लेकर जो बीजेपी ने एक कार्ड खेला वो उसका कार्ड सफल रहा, धारा तीन सौ सत्तर का कार्ड उसका सफल रहा। तो विकास से ज्यादा बात इस समय भावनात्मक इश्यूज पे हो रही है और बीजेपी ये समझ रही है। देखिए, राजनीति हमेशा, अब वो दौर चला गया जब राजनीति सिद्धांतों की हुआ करती थी, अब राजनीति केवल और केवल लाभ के लिए होती है और बीजेपी ये समझ रही है कि इन बहुसंख्यक वर्ग उसके साथ इन्हीं मुद्दों से जुड़ सकता है, इसलिए वो इस तरह के कार्ड खेल रही है।
हम्म और ये दिखाने बीजेपी ये दिखाने में कामयाब भी रही है, एटलीस्ट स्टैब्लिश कर दिया गया है कि देखिए बहुसंख्यकों का जो हित समझने वाली पार्टी है वो बीजेपी ही है, और कहीं ना कहीं कांग्रेस इस नैरेटिव को उसका आ, उसका जवाब ढूंढने में नाकामयाब फिलहाल दे रही है।
और यही वजह है कि तीन सौ सत्तर की बजाय चार सौ की बात हो रही है।
बहुत शुक्रिया सभी का इस चर्चा में शामिल होने के लिए।
कांग्रेस इसका खंडन नहीं कर पा रही है।
madhya pradesh की महा डिबेट के लिए आज समय इतना ही था, लेकिन madhya pradesh छत्तीसगढ़ की तमाम खबरें सटीक विश्लेषण और ताजा अपडेट के साथ आपको यहीं देखने को मिलेंगे। आप जुड़े रहिए।